जेलों में रोकने के लिए मन इस रोच नेयले ने अभी 23 मार्च को साथ वर्स से कम सजाप्राप्त कैदियों के बारे में एक महत्फून निर्णे दिया था जिसमें उन सभी बंदियों को बेल पर या पेरोल पर छोड़ने के लिए आदेश दिया था उत्तरप्रदेश विदिक सेवा के साथ मारे डीजी जेल और अपरमुक्य सचिव ग्रहे की जो एक कमिटी है इन लोगों ने ग्यारा हजार से अधिक ऐसे मामले पाए हैं और ग्यारा हजार से ऐसे अधिक बंदी जो उत्तरप्रदेश की जेलों में थे उन्हें पेरोल पर या ब्याल पर देने के लिए नड़ने लिया गया है जो पेरोल पर दे जा रहे हैं उसके एक सामने प्रक्रिया है और जिन्हें बेल देया जाना है डिस्टिक जद सवंती जन्पत की जेलों में जाकर के उन सब को बेल उपलब्द कराएंगे ये कारवाई ततकाल प्रभाव से प्रारम होने जा रही है इससे ग्यारह हजार से अधिक जो बंधी हैं वे बेल पर या पेरोल पर छोड़ जाएंगे प्रदेश के अंदर लॉगडाउन की स्तिती के लिए हम लोगों ने पहले ही ग्यारह कमिटियां बनाई है जो प्रदेश की 23 करोड जनता या प्रदेश के अंदर रह रहे है किसी भी प्रदेश या किसी भी देश के उन सभी नागरिकों की सुविधा और उन्हें हर परकार के यहां पर किसी भी परकार की कोई समस्या न हो इसका समाधान करने के लिए पहले से ही हमारी एक कमिटे यहां पर कारे कर रही है उत्तरप्रदेश के नाकरिक बहुत बड़ी सिंख्या में देश के अलग-अलग राज्यों में भी रहते हैं इसके लिए भी हम लोगों ने अपने नोडल अधिकारी तैनात कर दिये हैं कुछ राज्य छूट गए थे जिनको हम लोगों ने कल की सुची जो हमारी जारी भी थी उसमें वे कबर नहीं हो पाये थे खास तोर पर उडीसा और पुरोत्तर के राज्य हिमांचल जमुकस्मीर लद्दाक के साथ ही तक्षिन में केरल और तमिलाडू और चट्टीस गड़ इन राज्यों को भी आज हमने नए नोडल अधिकारी इन सब के लिए तैनात किये हैं ये नोडल अधिकारी एक तरब उत्तर प्रदेश के अंदर इन राज्यों से जुड़े हुए जो भी नाकरिक होंगे उनके बारे में समन्थी जला प्रसासन को आउस्यक सुचनाई देने और उनको हर प्रकार से प्रदेश के अंदर किसी प्रकार की कोई समस्या न हो जहां इसकी चिंता करेंगे वहीं प्रदेश के जो नाकरिक इन विभिनर राज्यों में रहते हैं या नौकरी पेसा करते हैं किसी रोजी रोजकार के साथ वहां जुड़े वे थे लौक डाउन के कारण उद्योग बंद हुआ है या बंदी के कारण वे वापस आना चाहते हैं तो उन लोगों की उन राज्यों में ही तादकाली ग्रूप से रहने की विवस्था और उन राज्य सरकारों के साथ मिल करके किसी प्रकार की उन्हें असुविधान नहो इसके बारे में यह नौड़ा लदी कारे करेंगे मेरे बिनम्बर अपील होगी उत्तर प्रदेश के सभी नागरिकों से जो प्रदेश में रह रहे हैं और जो प्रदेश के बाहर भी रह रहे हैं कि लौड़ाउन की एक कारवाई उनके उत्तम स्वास्ते है और सुरक्सित पहुश्य के लिए बहुत महत्तुफून कारवाई ह क्योंकि कोविड नाइंटीन एक कोरोना वाईरस के खिलाब देश की जो लड़ाई है यह इस वाईरस के संक्रमन से देश वासियों को बचाने के लिए भारत सरकार और अधरने प्रदानमंत्री जी ने एक बहुत महत्तुफून अध्यान का हिस्सा इसे बनाया है और प्रते एक देश वासी को इसमें सहुख करना चाहिए क्योंकि कोई थोड़ी भी लापरवाही इस देश में भी बड़ी तरगटना का कारण बन सकता है हम इटली इसपेन इरान या दुनिया के जिन देशों ने थोड़ी भी लापरवाही बरती है वहां का मनचर हम देख सकते हैं औ और इसलिए मेरी अपील होगी उत्तर प्रदेश के सभी नाकरिकों से कि वे लॉगडाउन के इस कारवाई का फूरा समर्थन करें जहां हैं वहीं रहें वहीं पर उनको सारी सुबधाएं उपलब्द करा दी जाएंगे उल 14 अपरेल तक की बात है 14 अपरेल तक वे वहीं पर उसकार रहें उनके लिए सारी सुबधाएं समंदित राज्य सरकारें उपलब्द कराएंगी भारत सरकार ने इसके ले एंडियारप में धन की बिववस्ता की है सभी राज्य सरकारों को प्रयाप्ट धनडा से उपलब्द करवाया है इसलिए धर-धर जाने की वजाए क्यो तो ये हमारे नोडल अधिकारियों को बता दे, नोडल अधिकारियों उन राज्जियों के साथ मिल करके इनकी सारी सुवधा वहाँ पर करेगी, ये मेरी बिनम्र अपील होगी, आपके उत्तम स्वास्टे के लिए, और आपके और आपकी परिवार के एक सुरक्सित भॉष्श किये आपकी सिवा के लिए हम लोग हमेशा तत्पर हैं और कहीं भी कोई अस्विधान नहीं होने देंगे यह मैं आप सबसे भी अपील करूंगा आप सबसे भी अलोत करूंगा धन्यवाद